वागर्थाविव संपृक्तौ वागर्थ प्रतिपत्तये जगतः पितरौ वंदे पार्वती परमेश्वरौ। परमादरणीय बाबा सोहन सिंह जी, इस सत्र के अध्यक्ष, मंच पर आसीन अन्य विद्वज्जन, सभागार में उपस्थित सबको वंदन नमस्कार करके आ, मैं अपना वक्तव्य आरंभ करता हूँ। आ, इसका शीर्षक है शैव दर्शन में शब्द और शब्द रहस्य। जैसे कि पहले सत्र में बताया गया कि शब्द अनेकार्थक है, शब्द के अनेक अर्थ होते हैं और इसको जानना जरा आवश्यक भी है, क्योंकि इस पूरी रहस्य प्रक्रिया में शब्द के जो अनेक अर्थ हैं उसको समझना आवश्यक होगा इस पूरी रहस्य प्रक्रिया को जानने के लिए। शब्द का अर्थ ध्वनि है, पहले कोई भी ध्वनि शब्द है। दूसरा अर्थ भाषिक ध्वनि है, ऐसी ध्वनियाँ जिनका उपयोग हम भाषा में करते हैं, वर्णमाला जिसको कहते हैं उसमें। तीसरा अर्थ है इन ध्वनियों का जो सार्थक समूह होता है, मतलब जिस अर्थ में हम वर्ड कहते हैं उस अर्थ में यह शब्द है। चौथा अर्थ है पद, जिसका हम प्रयोग करते हैं। शब्दों का प्रयोग नहीं होता, शब्द भावात्मक होते हैं, एब्स्ट्रैक्ट होते हैं, प्रयोग पदों का होता है। पद हम तब कहते हैं जब उसका कोई व्याकरण की दृष्टि से संस्कार हो जाता है, उसमें कारक विभक्ति या क्रिया विभक्ति लग जाती है, तब वह प्रयोग का विषय बन जाता है, जिससे हम जगत के पदार्थों का संकेत कर पाते हैं। वह प्रयोगात्मक है, तो इस अर्थ में वह पद है, इन्फ्लेक्टेड फॉर्म जिसको लिंग्विस्टिक्स में कहते हैं। इसके अलावा वह वाक्य भी है, भाषा है, और सबसे बढ़कर के वह परम तत्व है, जिसके लिए हम शब्द ब्रह्म कहते हैं, जिसके लिए भर्तृहरि का दर्शन है, जिसकी चर्चा मेरे गुरुवर प्रोफेसर कपिल कपूर जी ने पहले व्याख्यान में किया था। तो वह शब्द ब्रह्म है। तो इतने अर्थों में किसी संस्कृति में शब्द का संभवतः प्रयोग है नहीं।
और यह आज की बात नहीं है, ये पता नहीं कब से हमारी सनातन चिंतन परंपरा में ये चीज़ें चली आ रही हैं और बार बार हमारे संतों, महात्माओं, ऋषियों, मनीषियों के द्वारा व्याख्यायित होती आई है और उसी की अद्यतन व्याख्या के रूप में हम अपने पूज्य ग्रंथ के को देख सकते हैं। तो इस चर्चा को आरंभ करने के लिए हम पहले पतंजलि के महाभाष्य से शुरू करते हैं। इसके बाद ये शैव दर्शन की प्रक्रिया में मैं आता हूँ कि एक तो भारतीय वांग्मय का जो वर्गीकरण है वह विचारणीय है। इनको तीन रूपों में, तीन वर्गों में हम विभक्त करते हैं, प्रभु सम्मित, सुहृद सम्मित और कांता सम्मित। ये संपूर्ण भारतीय वांग्मय इन तीनों कोटियों में समाहित हो जाता है। प्रभु सम्मित कहते हैं जिसको हम कहते हैं स्टेटमेंट ऑफ the master, और उस अर्थ में वेद है, वेद को, आगम को हम प्रभु सम्मित कहते हैं। इसमें शब्द की प्रधानता होती है, शब्द को आप बदल नहीं सकते। वैदिक ऋचाएं जो हैं उनको केवल अर्थ के आधार पर कि समान अर्थ होने के कारण कोई दूसरा शब्द दे दें, ऐसा संभव नहीं है। दो कारण हैं, एक तो छंद भंग हो जाएगा, वैदिक ऋचाएं छंद छंदों में हैं तो कोई भी दूसरा शब्द देंगे छंद भंग हो जाएगा। दूसरा, ध्वनियों का विशेष महत्व है ऋचाओं में। ध्वनियों का जो क्रम है वही उनका उनको मंत्र रूप में प्रस्तुत करता है। इसलिए आप यदि अर्थ को भी अर्थ की भी रक्षा कर लें, लेकिन ध्वनि क्रम, जिस अर्थ में वो ध्वनियाँ हैं उस क्रम की रक्षा नहीं हो पाती, इसलिए उसको शब्द प्रधान कहते हैं। उसमें एक शब्द भी, एक वर्ण भी बदला नहीं जा सकता, यह उसकी विशेषता है। और सुहृद सम्मित पुराण आदि हैं और कांता सम्मित काव्य आदि, इन तीनों ही कोटियों में संपूर्ण भारतीय वांग्मय समाहित हो जाता है। इसी की व्याख्या करते हुए आगे जब हम पाणिनि की परंपरा में चलते हैं, पाणिनि का नाम आप सभी जानते हैं, महावैयाकरण पाणिनि सातवीं शताब्दी ईस्वी पूर्व, जिनका विश्व प्रसिद्ध व्याकरण का ग्रंथ है अष्टाध्यायी। स्वयं पाणिनि को भी माहेश्वर संप्रदाय के अंतर्गत गिनते हैं संस्कृत व्याकरण की परंपराओं में। उनके अष्टाध्यायी पर भाष्य लिखते हुए कोई डेढ़ सौ ईस्वी पूर्व महर्षि पतंजलि का काल माना जाता है, उन्होंने महाभाष्य लिखा उनके अष्टाध्यायी पर, और महाभाष्य का आरंभ वो करते हैं अथ शब्दानुशासनम। यह जो ग्रंथ है, अब हम शब्दों का अनुशासन आरंभ करते हैं। शब्द का कैसा शब्द, शब्द कौन सा है, शब्द जो अष्टाध्यायी का है अथवा और पहले का है। अष्टाध्यायी स्वयं ही जो उपलब्ध वांग्मय है उसका व्याकरण है। और इसी चीज़ को लक्षित करते हुए कहते हैं कि लौकिका नाम वैदिका नाम च, दो प्रकार के शब्द हैं। लौकिक शब्द जिनका हम अपने सम, समसामयिक परिवेश में व्यवहार करते हैं, और दूसरा जो वेदों में प्रयुक्त है। तो रचना में जो भाषा प्रयुक्त होती है हजार साल बाद भी वह भाषा बदलेगी नहीं, लेकिन बोलचाल की भाषा में निश्चित रूप से तब तक परिवर्तन आ चुका होता है। तो इसलिए कह रहे हैं कि दोनों प्रकार के शब्दों का व्याकरण हम करने जा रहे हैं, और वहाँ शब्द लौकिक भी हैं और वेद में जो प्रयुक्त शब्द हैं जो संभवतः आजकल प्रयोग में नहीं हैं उतने विस्तार से, वो शब्द भी हैं। इसी के अतिरिक्त वेद में भी जो विभाजन किया जाता है वह है मंत्र और ब्राह्मण का। मंत्रात्मक भाग और ब्राह्मण जो उसकी व्याख्या है, दार्शनिक व्याख्या, उस रूप में है। अपने ग्रंथ में पतंजलि कहते हैं कि एकः शब्दः, यह महत्वपूर्ण है जानना, एकः शब्दः सम्यक ज्ञातः सुप्रयुक्तः स्वर्गे लोके च कामधुग् भवति। कि एक शब्द, एक ही शब्द या एक भी शब्द पूर्ण रूप से यदि जान लिया जाए और उसका सुप्रयोग, ठीक से प्रयोग करना आ जाए, तो वह शब्द ही स्वर्ग में और लोक में सारी इच्छाओं की पूर्ति करने वाला होता है। अब यह जो एक शब्द यहाँ पर आता है, एक पद, वह एक शब्द के लिए भी है और जिसको हम नॉन डुअल कहते हैं उस अर्थ में भी, उस परम शब्द या परम तत्व के लिए भी है, एक ओंकार के लिए भी है। तो इस प्रकार से उस तात्विक रूप से उस परम तत्व को जान लेना, उस एक ओंकार को जान लेना सर्वोपरि ज्ञान माना गया है। और व्याकरण की दृष्टि से, भाषा की दृष्टि से एक भी शब्द का ठीक ज्ञान होने का अर्थ है अन्य शब्दों में भी वही प्रक्रिया समाहित रहती है। इस प्रकार से वह सब कुछ ज्ञात हो जाता है। तो एक शब्द वह एक ओंकार, प्रणव या प्रणव परम शिव आदि के रूप में जाना जाता है। और यह शब्द क्या है, इसकी परिभाषा भी बड़ी सुंदर देते हैं कि येनोच्चारितेन सासना लांगूल ककुदखुर विषाणिनाम संप्रत्ययो भवति स शब्दः। जिसके उच्चारण से उस वस्तु विशेष का सम्यक रूप से, ठीक से ज्ञान हो जाए, उसको शब्द कहते हैं। यहाँ एक बात ध्यान देने लायक है कि उच्चारण किया गया शब्द ही शब्द नहीं है। शब्द वह होता है जिसका हमने उच्चारण किया है, मतलब उच्चारण से पूर्व भी वह विद्यमान है हमारे मानस में, उसको शब्द कहा गया है। और वह शब्द नित्य है, व्यापक है, इस रूप में उसको व्याख्या की जाती है। अब इस शब्द के दो रूप होते हैं, एक मंत्रात्मक रूप है और दूसरा प्रपंचात्मक रूप है।
ये पूरी प्रक्रिया शैव दर्शन के संदर्भ में मैं प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। तो दो रूप हैं। शब्द का मंत्रात्मक पक्ष वह है जहाँ शब्द हमें अभिमुख करता है, अपनी ओर लाता है, तत्वबोध कराता है। और इसका प्रपंचात्मक रूप वह है जो स्व से विमुख, एक होते हुए भी अनेक रूपों में अपने को प्रकट करके, व्यक्त करके वह इस जगत की रचना करता है, इस जगत प्रपंच की रचना करता है, आवरण करता है। प्रपंच का दूसरा अर्थ है आवरण डालना, जो वस्तु जैसी है वैसी दिखाई न दे, इसके कारण। तो यह दोनों ही प्रक्रियाएं हैं, एक संकोच की प्रक्रिया है, एक विस्तार की प्रक्रिया है, एक अभिमुख होने की प्रक्रिया है, एक विमुख होने की प्रक्रिया है। यह निरंतर विस्तार संकोच सृष्टि में चलता है। और इसी को आगे चल करके शैव दर्शन जिसके चर्चा मैं कर रहा हूँ वह मुख्यतः कश्मीर का शैव दर्शन है, जिसको त्रिक दर्शन भी कहते हैं, प्रतिविज्ञा दर्शन कहते हैं, और जिसका आरंभ वेद के समानांतर ही चलने वाले ग्रंथ आगमों से माना जाता है, जिसका प्रथम उपदेश स्वयं भगवान शिव ने महादेवगिरी पर्वत पर कश्मीर के, के शिखरों पर दिया था, कश्मीर के महादेवगिरी के शिखर पर। और उनके बाद दुर्वासा, फिर उनके तीन मानस पुत्र श्रीकंठ, आमर्दक और त्र्यंबक, इनसे ही वह परंपरा चलती है और यह पूरे भारत भूमि में वह व्याप्त होती है। तो इसी में एक ग्रंथ है जिसका नाम है ईश्वर प्रतिभिज्ञा कारिका, जो आचार्य उत्पल देव का ग्रंथ है, नौवीं शताब्दी के आचार्य हैं, और उन्होंने इस इसमें जो शब्द है उस पर व्यापक रूप से चर्चा की है। मैं यहाँ एक चीज़ बताकर बताना चाहता हूँ कि तंत्रों में, तंत्र ग्रंथों में शब्द सबसे अधिक व्यापक रूप में वर्णित है, लेकिन दुर्भाग्य यह है कि तंत्र ग्रंथों का अध्ययन अध्यापन प्रायः नहीं के बराबर है, और इस अभाव में बहुत सारी चीज़ें हमारी विकृत भी हो रही हैं और पूरा ज्ञान भी नहीं बन पा रहा है। तो एक अकादमिक आवश्यकता भी इस दृष्टि से है। तो अपने इस ग्रंथ में ईश्वर प्रतिभिज्ञा कारिका में उन्होंने परा, पश्यंती, मध्यमा, वैखरी आदि इन रूपों की भी चर्चा की है, और कहते हैं कि यह जो परावाक है वह परम सत्ता है, सा स्वरत्ता महासत्ता परावाक स्वर शोधिता, वह स्वयं उदित है, वह स्वयं प्रकाशित है, वह परावाक, और उसी से यह सब कुछ प्रकाशित है, उसी में उसी के माध्यम से सब कुछ जाना जाता है, यह उसका स्वरूप है।
परावाक, पराशक्ति, पराविद्या, पराभक्ति, ये सब एक दूसरे से अन्वित शब्द हैं। अब इसमें विस्तार से जाने का समय नहीं है। परावाक व्याकरण दर्शन का प्रधान विषय है। शक्ति, पराशक्ति शैव शाक्त परंपरा में व्याख्यायित है। पराविद्या उपनिषद में, जिसमें आप कहते हैं कि द्वे विद्ये वेदितव्ये परा अपरावाक के रूप में, और पराभक्ति भक्ति सूत्रों में, जैसे नारद भक्ति सूत्र है, वहाँ यह पूरी तरह से व्याख्यायित है। तो इस रूप में परावाक अपने यह यह मूल शब्द है, ऐसा शब्द जो स्पंदित है लेकिन व्यक्त नहीं है, अव्यक्त वाक है, और लेकिन इसका अनुभव, क्योंकि वह हम हमारे भीतर तदाकार है, एक रूप है, इसलिए वह पृथक रूप से हमें उसका बोध नहीं होता है जब तक कि हम उसके प्रति चेष्टा न करें। शैव दर्शन की विशेषताओं में से एक विशेषता यह है, इसको त्रिक दर्शन भी कहा गया, जिस शिव शक्ति नर का त्रिक बनने से, इच्छा ज्ञान क्रिया के त्रिक, तीन मतलब तीन तत्वों के होने से इसको त्रिक दर्शन या षडर्ध दर्शन भी कहते हैं। षड मतलब छः, आधा मतलब तीन, छः का आधा। तो इसमें तीन प्रकार के तीन प्रकार के जो आगम हैं, उन सभी आगमों में विस्तार से इसका शब्द का उल्लेख है, शब्द पर विस्तार से चर्चा है। केवल एक संक्षिप्त चर्चा करके मैं समाप्त कर रहा हूँ कि शैव दर्शन में, कश्मीर के शैव दर्शन में जिसको त्रिक दर्शन कहा जाता है, शब्द तात्विक है। शब्द केवल संकेतक नहीं है किसी अर्थ का, वह तो हम लोक व्यवहार में करते हैं, लेकिन और यह स्वयं में तात्विक है, तत्वबोध कराने वाला है, तत्व रूप है। तत् का अर्थ, तत्व का अर्थ है तत् प्लस त्व, तत् मतलब वह, उसका जो भाव है वह तत्व कहलाता है। वह एलिमेंट और प्रिंसिपल अंग्रेजी में नहीं होता। तो इस दृष्टि से वह तत्व है, अक्षर है, और कहा जाता है कि जितने भी मंत्र हैं वह सभी वर्ण वर्णात्मक हैं और सारे वर्ण शिवात्मक हैं। तो इस प्रकार से यह इसका एक तत्वबोध, और इसी तत्व से पूरी प्रक्रिया चलती है। पाणिनि का जो माहेश्वर सूत्र है, जिसका पहला सूत्र है अयुण, अ इ उ, ये तीन वर्ण हैं। इसकी तात्विक व्याख्या शैव दर्शन करता है। अ का अर्थ है अनुत्तर तत्व, परम तत्व, ई का अर्थ है इच्छा, उ का अर्थ है उन्मेष। मतलब परम तत्व अनुत्तर की इच्छा का उन्मेष यह संपूर्ण जगत है। इस प्रकार से तात्विक व्याख्या वहाँ पर आपको उपलब्ध होती है। और दो तीन चीज़ें हैं जो मैं समाप्त कर रहा हूँ बता करके। पहला तो यह है कि शब्द का अर्थ यहाँ जिस परम तत्व के रूप में हम कर रहे हैं वह परावाक है और वह शिव शक्त्यात्मक है, शिव और शक्ति से युक्त है, चित्त और आनंद से युक्त है। दूसरा, इसमें जो वर्ण है वही मूल है। इन्हीं वर्णों में अर्थ की भी शक्ति है, तत्व की भी शक्ति है, तत्वात्मक भी है। और ये शब्द, ये वर्ण, अक्षर साधना परक हैं। इनको साधना के माध्यम से षटचक्रों में विविध वर्णों का वास माना जाता है और इनको साधना के क्रम में हम जानते हैं। और स्वयं यह साध्य भी है और साधन भी है, वह स्वयं वस्तु भी है और उस वस्तु को जानने का साधन भी स्वयं शब्द है। और इस अर्थ में वह शब्द और अर्थ दोनों से युक्त जो वर्ण है उसको ही हम इस दर्शन में सर्वोपरि समझते हैं। और प्रत्येक वर्ण शिव शक्ति से युक्त है और वह तात्विक और अपने में समाहित, संपूर्ण सृष्टि बीज को समाहित किया हुआ होता है, इसलिए इसको बीज वर्ण भी कहते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।